नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदे मातो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां अगर नहीं किया तीस की उम्र में इन ब्यूटी रूल्स को फॉलो तो भूल जाए अपनी स्कीन की खुबसूरती को जिहा यहां तक की मसालों में भी आपकी स्कीन प्रोब्लिम्स का सुल्यूशन होता है आज भी हमारे बीच कई ऐसी चीजे हैं जिन्हें हम अंदेखा करते चले आ रहे हैं जिसमें कई चीजों को बिना किसी ताम जाम के आप सीधे ही अपनी स्कीन के तोर पर इस्तेमाल कर सकती हैं जिहां हम भात कर रहे हैं कड़ी पत्ते को सामबर रसम से लेकर के कई सारी डिसेज में इस्तेमाल किया जाता है इसका इस्तेमाल खाने का जाय का बढ़ाने के लिए किया जा रहा है लेकिन शायद आपको मालूम नहों कि कड़ी पत्ता आपकी स्कीन के लिए बिहद ही विश्वास नहीं होता है तो इसके फायदे आप आईए खुद ही सुन लीजिए फिर इस्तेमाल करके भी देख लीजिए आजकल जड़ते हुए बाल और डेनरफ हर महिला की एक कॉमन समस्या है जिसके लिए आप नजाने कितनी स्कीन ट्रीटमेंट लेकर के हेर ट्रीटमेंट करवाती हैं और तो और आप अपनी इन प्रोब्लेम्स को कई बार अंदेखा कर देती हैं ऐसे में अगर आप कड़ी पत्ता अपनी स्कीन और हेर पर अपलाई करती हैं तो ये आपकी इन समस्याओं से आपको छुटकारा दिला देगा जी हां तो आईए जानते हैं कैसे इस् मिनट तक लगाये रखना है इसके बाद आप इसे वोश कर सकती हैं इसे लगाने के बाद आपके स्केल्प से डेंडरा बिलकुल ही गायब हो जाएंगे कड़ी पत्ते का तेल दिलाएगा सफेद बालों से छुटकारा जी हां बढ़ती हुई उम्र के साथ साथ आपके बालो की देखवाल करता है बलकि ये कम उम्र में होने वाले सफेद बालों से भी छुटकारा दिलाता है इसके साथ ही कड़ी पत्ता तेल आपके कमजोर बालों को मजबूत भी बनाता है कैसे करें इस्तेमाल आईए जानते हैं कड़ी पत्ते का तेल बनाने के लिए आपको सबसे पहले थोड़ी से नारियल तेल को हलका गुनगुना करना है इसके बाद आपको इसमें कुछ कड़ी पत्ते मिलाने हैं इसके बाद आप इसे कुछ समय के लिए इन्हें नारियल तेल में पड़ा रहना देना है जैसे ही कड़ी पत्ता अपना रंग बदल दे आपको इन्हें निकाल लेना है इसके बाद आप नारियल तेल को थोड़ा सा ठंधा होने दीजिए इसके बाद आप इस तेल को अपने बालों पर अच्छे से लगा सकती है जिहां आपकी स्कीन प्रोब्लेम्स में आप सबसे ज़्यादा नफरत पिंपल्स से करती है इसके हलावा पिंपल्स आपके फेस पर बेहधी भद्दे भी दिखने लगते हैं दाग धब्बे गड़े छोड़ जाते हैं जो आपकी बची खुची ब्यूटी को ग्रहन कर देता है अगर आप कड़ी पत्तों का इस्तेमाल करती हैं तो यह आपकी स्कीन को स्मूट करने के साथ साथ पिंपल्स को भी भगाता है इसका रोजाना इस्तेमाल पिंपल्स मार्क्स से भी छुटकारा दिलाता है आए जानते हैं कैसे इस्तेमाल करें आपको सबसे पहले कड़ी पत्नों को अच्छे से वाश कर लेना है, इसके बाद आपको इन्हें पीश कर एक पेश्ट बना लेना है, फिर आप इसमें थोड़ा सा निम्बू का रास मिला लीजे, इसके बाद आपको इसे पिंपल्स वाले एरिया पर अच्छे से लगाना है, आपको इसे लगाने से पहले अपने फेस को 10 मिनट पहले अच्छे से वाश करना है, इसके बाद आपको रोजाना हर दूसरे दिन इस पेश्ट को लगाना है ताकि आपको इसका फायदा मिल सके, जी हाँ, आप अक्सर अपने रोजाना के सेड्यूल में बिजी रहती हैं, किसी वजा से आपके फेस पर दाग धब्बे पर जाते हैं, और आपकी स्कीन की चमक भी कहीं खोसी जाती है, जिसको लेकर आप अलग-अलग ब्यूटी प्रोड़क्ट्स का एक्सपेरिमेंट अपनी स्कीन पर करती रहती हैं, अब आपको इसे कड़ी पत्तों के फेस पैक से फि नीचुरल ग्लो भी लेकर के आता है, जी हाँ, कैसे करें इस्तेमाला ये जान लेते हैं, आपको कड़ी पत्तों का फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले कड़ी पत्तों को धूब में अच्छे से सुखा लेना है, इसके बाद आप इन्हें पीश कर एक पाउडर बना लीज ना है, इसके बाद आप इसे वश कर सकती हैं, अगर आप ऐसा करती हैं, तो आपके बाल बहुत ही खुबसूरत हो जाएंगे, जी हाँ, इसके आलावा आपकी स्कीन के लिए भी ये बेहदी फायदेमंद होता है, यानि कि कड़ी पत्ते का आप इस्तेमाल करके अपने फेस क स्मूथ बना सकती हैं, जो कि लाश्ट वाला मैंने आपको बताया, ये फेस के लिए था, ऐसे ही बालों के लिए बताया था मैंने कि अलग-अलग क्या प्रियोक करके आप अपने बालों को स्मूथ कर सकती हैं, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए, अगले एपिसोड कारी को ले करके तब तक के लिए धाने बाद, नमस्कार दोस्तों